दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले UPPCS प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा में पूछे गए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन के क्रम में इस वीडियो में प्रस्तुत है। वर्ष 2018 में पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। इसमें हम भारतीय इतिहास के अंतर्गत प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम उनकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप प्रश्नों को आसानी से समझ सकें और परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को भी तैयार कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2018 में भारतीय इतिहास से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। पहला प्रश्न है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है, आपको बताना है। ऑप्शन है वाजसनेयी, मैत्रायणी, तैत्तिरीय या काठक। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है वाजसनेयी संहिता, ऑप्शन ए। दोस्तों आप जान लीजिए कि यजुर्वेद की दो शाखाएं हैं, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद की संहिता को वाजसनेयी कहा जाता है और शुक्ल यजुर्वेद केवल पद्य में है, जबकि कृष्ण यजुर्वेद ये पद्य और गद्य दोनों में है। तो याद रखिएगा, वाजसनेयी जो है वो शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन ए और दूसरा है कारण आर। कथन है भारत पर तुर्की आक्रमण सफल हुए, सही है। कथन है, कारण है उत्तर भारत में राजनीतिक एकता नहीं थी, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या है। कैसे? आप जान लीजिए, भारत पर तुर्कों का आक्रमण सफल हुआ, जिसके फलस्वरूप भारत में इस्लामी राज्य स्थापित हुआ। स्पष्ट है कि कथन सत्य है। भारत में राजनीतिक एकता का अभाव और उत्तरी भारत में एक भी शक्तिशाली और विस्तृत साम्राज्य का न होना तुर्कों के विरुद्ध असफलता का कारण था। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव के अनुसार राजनीतिक एकता का अभाव, सामाजिक विभेद, ब्राह्मणवाद का उत्थान, नैतिक पतन और भारतीयों की तुलना में तुर्कों की सैन्य रणनीति, सैनिक गठबंधन आदि की दृष्टि से श्रेष्ठ होना तुर्की सफलता के कारण है। तो यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित मंदिरों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। यहाँ पर चार मंदिर आपके दिए गए हैं, बृहदेश्वर मंदिर, गंगईकोंड चोलपुरम मंदिर, महाबलीपुरम का तटीय मंदिर और सप्त पैगोडा मंदिर। तो सबसे पहले यहाँ पर सप्त पैगोडा मंदिर है, यानी चार, आप देखिए। उसके बाद आपका आता है महाबलीपुरम का तटीय मंदिर, यानी तीन। उसके बाद बृहदेश्वर मंदिर एक और फिर गंगईकोंड चोलपुरम मंदिर। तो यहाँ पर चार तीन एक दो आपका सही क्रम हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। मंदिरों का निर्माण में आप देखिए सप्त पैगोडा मंदिर जो कि मामल्ल शैली में सात छः सौ चालीस से छः सौ चौहत्तर ईस्वी में, महाबलीपुरम का तटीय मंदिर राजसिंह शैली में छः सौ चौहत्तर से आठ सौ ईस्वी में, बृहदेश्वर मंदिर राजराज प्रथम के समय और गंगईकोंड चोलपुरम मंदिर राजेंद्र प्रथम के समय हुआ था। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, हाथी गुम्फा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है? खारवेल, अशोक, हर्षवर्धन या कनिष्क? तो सही उत्तर खारवेल। दोस्तों, उदयगिरि पहाड़ी के हाथी गुम्फा से चेद शासक खारवेल का एक बिना तिथि का अभिलेख मिला है। इसमें खारवेल के बचपन, शिक्षा, राज्याभिषेक और राजा होने के बाद से तेरह वर्षों के शासनकाल की घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण दिया गया है। ये अभिलेख खारवेल का इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है। तो खारवेल के इतिहास जानकारी के लिए हाथी गुम्फा अभिलेख महत्वपूर्ण स्रोत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है ओदय, बोरी, बागोर या लखनिया। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर आपका जो है ये बागोर है, ऑप्शन सी। इसके अलावा एक स्थल और है आदमगढ़। तो आदमगढ़ और बागोर, तो यहाँ पर ऑप्शन में बागोर है। बागोर राजस्थान में स्थित है। दोस्तों, मध्य पाषाण काल से पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगते हैं। पशुपालन के प्रारंभिक साक्ष्य मध्य प्रदेश में नर्मदापुरम जिले के निकट आदमगढ़ पुरास्थल और राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में बागोर से मिलते हैं। तो याद रखिएगा, मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण बागोर से मिले हैं। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। इसमें दक्षिण भारत के समुद्रगुप्त के समकालीन नरेश और उनके राज्य हैं, इनका मिलान करना है। तो धनंजय, धनंजय का जो राज्य था वो कुस्तलपुर था।
नीलराज का अवमुक्त था, उग्रसेन का जो शासन था वो पालक्का में और विष्णुगोपा कांची का शासक था। तो यहाँ पर सही मिलान हो जाएगा तीन एक चार और दो। तीन एक चार और दो, देखिए ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, तीन एक चार और दो। तो आप जान लीजिए दक्षिण भारत के समुद्रगुप्त के समकालीन नरेश और उनके राज्यों में धनंजय का कुस्तलपुर, नीलराज का अवमुक्त, उग्रसेन का पालक्का और विष्णुगोपा, विष्णुगोपा का राज्य कांची था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सिंधु सभ्यता में कौन से केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित हैं? कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करिए। कालीबंगा, लोथल, आलमगीरपुर या हुलास। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन से सिंधु घाटी सभ्यता के केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित थे। तो सही उत्तर आलमगीरपुर और हुलास, यानी ऑप्शन डी तीन और चार। कालीबंगा राजस्थान में और लोथल गुजरात में है, आप जानते भी हैं। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में और हुलास सहारनपुर जिले में स्थित है। तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा तीन और चार। ये दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला है, निम्न में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? श्रेणी, नगरम, नाना देश या मणिग्राम। तो यहाँ पर आप देखिए नाना देश और मणिग्राम दोनों हो जाएगा। श्रेणी एक ही प्रकार के व्यवसाय करने वाले लोगों की समिति थी। नगरम व्यापारियों का स्थानीय संगठन था। इस प्रकार के संगठन कांची और मामल्लपुरम में विद्यमान थे। दोस्तों लेखों से हमें विभिन्न व्यापारिक संघों के बारे में जानकारी मिलती है। मणिग्रामम, नाना देश, क्लैंग, वलंगई, वलंजियर और इदंगई। तो यहाँ पर सी और डी दोनों ही सही उत्तर हो जाएंगे। नाना देश और मणिग्राम संस्था ये विदेशी व्यापार से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है, आपको बताना है। सारनाथ लेख, बेसनगर लेख, अयोध्या लेख या हाथी गुम्फा। तो सही उत्तर अयोध्या लेख। पुष्यमित्र शुंग अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ का सेनापति था। इसने एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना की। अयोध्या लेख से ज्ञात होता है कि इसने दो अश्वमेध यज्ञ किया था। प्राचीन इतिहास के बाद आइए मध्यकालीन इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अदीना मस्जिद मांडू सही सुमेलित नहीं है। लाल दरवाजा मंदिर जौनपुर सही है। दाखिल दरवाजा गौड़ सही है। तीन दरवाजा अहमदाबाद सही है। तो दोस्तों आप जान लीजिए कि अदीना मस्जिद पश्चिम बंगाल के पंडुआ में स्थित है, न कि मांडू में।
अदीना मस्जिद पश्चिम बंगाल के पंडुआ में स्थित है और एक ये भग्नावशेष है जिसे तेरह सौ चौंसठ से तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी के मध्य बंगाल के शासक सिकंदर शाह द्वारा निर्मित कराया गया था। इस मस्जिद में सिकंदर शाह की कब्र है और इस मस्जिद में हिंदू वास्तुकला का प्रभाव स्पष्टतः दृष्टिगोचर होता है, क्योंकि इसके कई भाग पुराने हिंदू मंदिर और महलों के अवशेष हैं। इसके अलावा अन्य विकल्प जो हैं वो आपके सुमेलित हैं। तो अदीना मस्जिद ये मांडू में नहीं बल्कि पश्चिम बंगाल के पंडुआ में इसके अवशेष पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आप देखिए, ध्रुवदास की रचना है भगत नामावली, सही है। नाभादास की भक्तमाल सही है। रसखान की रसिक प्रिया सही नहीं है। उस्मान की चित्रावली सही है। तो ऑप्शन सी जो है ये सुमेलित नहीं है। क्यों? क्योंकि रसिक प्रिया आचार्य केशवदास की रचना है, न कि रसखान की। केशवदास की अन्य रचनाओं में रामचंद्रिका और कवि प्रिया आदि हैं। तो याद रखिएगा, रसखान जो है ये कृष्ण भक्त कवि थे। इन्होंने नीति वचन और कृष्ण के पदों की रचनाएं की हैं। और मानस है मानस हो तो वही रसखान, तो ये जो प्रसिद्ध रचना है ये रसखान द्वारा है। मुस्लिम कवि होते हुए भी इन्होंने कृष्ण के जो है वंदना में कई पदों की रचनाएं की हैं। अगला प्रश्न है कि कथन और कारण से संबंधित है। कथन है, मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया था। बिल्कुल सही है। कारण है कि प्रारंभिक चिश्ती सूफी संत संगीत सभाओं, जिन्हें समा कहा जाता है, उसके शौकीन थे। सही है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, दोनों ही कथन सही तो हैं लेकिन एक दूसरे से संबंधित नहीं है, व्याख्या नहीं करते हैं। तो कथन और कारण दोनों सही हैं लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। आप देख लीजिए दोस्तों कि मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया था। इन संस्कृत की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद शासकों की रुचि के कारण संभव था। महमूद गजनवी अनेक पुस्तकों को अपने साथ गजनी ले गया था। फिरोज तुगलक और सिकंदर लोदी ने विशेष रूप से संस्कृत में लिखी विभिन्न क्षेत्रों की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करवाया। बाद में मुगल बादशाहों ने भी संस्कृत में लिखी विभिन्न पुस्तकों का फारसी में अनुवाद कराया। तो स्पष्ट है कि कथन सत्य है। समा संगीत गोष्ठी होती थी, चिश्ती संत संगीत के समर्थक थे और संगीत को ईश्वर तक पहुंचने का माध्यम मानते थे। तो इससे स्पष्ट है कि कारण भी सत्य है, लेकिन कथन और कारण दोनों सही होते हुए भी कारण की व्याख्या कथन, कथन जो है कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है।
अगला प्रश्न है, मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है, ये क्या होता था आपको बताना है। तो सही उत्तर चकला जो है ये सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई था, लेकिन सरकार के समानार्थी नहीं था। मुगल काल में प्रशासन की सुविधा की दृष्टि से प्रत्येक प्रांत को अनेक सरकारों अथवा जिलों में विभाजित किया गया था। प्रत्येक सरकार अनेक परगनों में विभाजित था। प्रत्येक परगने के अंतर्गत अनेक गांव होते थे। शाहजहां के काल में कुछ परगनों को एक में मिलाकर नई इकाई चकला का गठन किया गया था। तो ये सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई थी। तो याद रखिएगा, मध्यकालीन भारत में मुगल काल में चकला सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई था। अगला प्रश्न है, सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को किस नाम से जाना जाता था, आपको बताना है। ऑप्शन है सरदेशमुखी, चौथ, अबवाब या फिर जमादानी। तो सही उत्तर चौथ। चौथ उन प्रांतों से लिया जाता था जिन्हें मुगलई कहा जाता था। इस कर के बदले में पड़ोसी राज्यों को मराठों के आक्रमण तथा लूटपाट से बचने का आश्वासन प्राप्त हो जाता था। तो याद रखिएगा, सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व दावों को चौथ के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? हमीदा बानू बेगम, सलीमा सुल्तान, जीजी अंगा या फिर माहम अनगा ने। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? माहम अनगा। माहम अनगा अकबर की धाय माँ थी और दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल मंजिल नामक मदरसा का निर्माण माहम अनगा, जो कि मुगल सम्राट अकबर की धाय माँ थी, इन्होंने कराया था। खैरुल मंजिल मदरसा था जो कि शिक्षा के लिए था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? जहां पर नहीं वर्ड आए उसको आप जरूर ध्यान दें, क्योंकि ये प्रश्न जो है अन्य सभी विकल्प सही होते हैं और हम नहीं न ध्यान देने के चक्कर में सही को ही टिक मार के चले जाते हैं, जब बाद में देखते हैं तो बहुत दुख होता है। तो देखिए, रियासत और शासकों का यहाँ पर मिलान किया गया है, लेकिन इसमें से एक ऐसा विकल्प है जो सही नहीं है। देवगिरी के शासक शंकर देव सही है, वारंगल के रामचंद्र देव ये सही नहीं है, होयसल के वीर बल्लाल सही है और मदुरा के वीर पांड्या सही है। आप देख लीजिए, अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण भारत पर आक्रमण के समय देवगिरी के शासक रामचंद्र देव था। रामचंद्र देव की मृत्यु के बाद उनका पुत्र शंकर देव शासक बना। तेलंगाना में काकतीय वंश का शासन था, यहाँ का शासक रुद्र प्रताप रुद्रदेव द्वितीय था, इसकी राजधानी वारंगल थी। तो याद रखिएगा कि तेलंगाना में काकतीय वंश का शासक था, यहाँ का शासक जो है प्रताप रुद्रदेव द्वितीय था, जिसकी राजधानी वारंगल थी। तो रामचंद्र देव ये आपका सही सुमेलित नहीं है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। देखिए, इसमें जो शासक हैं मोहम्मद शाह, जहांदार शाह, आलमगीर द्वितीय और अहमद शाह। तो सही उत्तर सबसे पहले जहांदार शाह, जिसको लंपट मूर्ख भी कहा जाता था, उसके बाद मोहम्मद शाह का नंबर आता है, फिर अहमद शाह और लास्ट में आलमगीर द्वितीय। तो यहाँ पर सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। आप देख सकते हैं जहांदार शाह का शासन सत्रह सौ बारह तेरह, मोहम्मद शाह का सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ अड़तालीस, अहमद शाह सत्रह सौ अड़तालीस से सत्रह सौ चौवन और आलमगीर द्वितीय लास्ट में सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ तक शासक था। अब आइए आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है 1946 में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी, बिल्कुल सही है। कारण है कि 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हुई थी, सही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। कैबिनेट मिशन प्लान को बहुत अनिच्छा से कांग्रेस प्रांतों के गुट बनाने पर अप्रसन्न थी और मुस्लिम लीग पाकिस्तान के निर्माण को न मानने के कारण कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने स्वीकार कर लिया था। जुलाई 1946 में जब नेहरू ने ये कहा कि समूहीकरण अनिवार्य नहीं है और समूह ब और स के राज्य असम और उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत समूह में शामिल होने से इनकार कर सकते हैं, इसके बाद मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान को अस्वीकार कर दिया और सीधी कार्रवाई का प्रस्ताव किया। बाद में वायसराय ने कांग्रेस के जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने का निमंत्रण दिया। इसमें मुस्लिम लीग को भी शामिल होने को कहा गया, लेकिन उसने इसे अस्वीकार कर दिया। बाद में वायसराय के पुनः सुझाव देने पर उसने मुसलमानों के हितों की रक्षा के लिए 13 अक्टूबर 1946 के प्रस्ताव द्वारा इसमें शामिल होना स्वीकार कर लिया। तो स्पष्ट है कि कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। यहाँ पर हंटर आयोग, सैडलर आयोग, वुड डिस्पैच और सार्जेंट योजना, ये शिक्षा से संबंधित योजनाएँ हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं वुड घोषणा पत्र, ये वुड का घोषणा पत्र अट्ठारह सौ चौवन, एटीन फिफ्टी फोर का है। हंटर आयोग, आप देखिए दोस्तों, हंटर आयोग जो है, हम्म, सार्जेंट योजना 1944 का है। हाँ, वुड घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन, सार्जेंट योजना 1944। सैडलर आयोग आप जानते हैं, मैंने कई बार बताया है, 1917 का सैडलर आयोग है। और आप जान लीजिए कि अठारह सौ बयासी में जो है हंटर आयोग अठारह एटीन एट्टी टू। तो अब क्रम बनाइए, पहले सबसे पहले इसमें जो क्रम आएगा वुड घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन, उसके बाद आएगा हंटर आयोग अठारह सौ बयासी, फिर सैडलर और लास्ट में सार्जेंट योजना। तो सही उत्तर आपका सी ए बी डी हो जाएगा, सी ए बी डी। तो आइए देखते हैं, वुड घोषणा पत्र बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रधान चार्ल्स वुड द्वारा अठारह सौ चौवन में जारी किया गया था। हंटर आयोग की स्थापना ब्रिटिश शासनकाल में वायसराय लॉर्ड रिपन द्वारा अठारह सौ बयासी में की गई थी। सैडलर आयोग 1917 में कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन के लिए डॉक्टर एम ई सैडलर के नेतृत्व में गठित किया गया था। सार्जेंट योजना 1944 में प्रस्तुत की गई थी। इस समय ब्रिटिश अधिकारी सार्जेंट ब्रिटिश भारत सरकार में शिक्षा सलाहकार के पद पर नियुक्त थे, जिनके नाम से ये राष्ट्रीय शिक्षा योजना प्रस्तुत की गई थी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नेताओं में किसने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की थी? भगत सिंह, विनायक दामोदर सावरकर, बारीन्द्र कुमार घोष या पुलिन बिहारी। तो सही उत्तर बी डी सावरकर यानी विनायक दा-, दामोदर सावरकर। दोस्तों, विनायक दामोदर सावरकर और उनके भाई गणेश दामोदर सावरकर ने मित्र मेला नामक संगठन शुरू किया, जिसे वर्ष 1904 में नासिक में बी डी सावरकर ने नाम परिवर्तित कर अभिनव भारत समाज यानी यंग इंडिया सोसाइटी नामक क्रांतिकारी संगठन के रूप में परिवर्तित कर दिया था। तो याद रखिएगा, अभिनव भारत समाज की स्थापना बी डी सावरकर के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। संथाल विद्रोह 1855-56 सही है, कोल विद्रोह 1831 सही है, खासी 1829 सही है, अहोम 1815 ये आपका सही नहीं है। तो ऑप्शन डी आपका सही सुमेलित नहीं है। दोस्तों आप जान लीजिए कि गोमधर कुंवर के नेतृत्व में 1828 में, न कि 1815 में, वर्ष याद रखिएगा 1828 यानी 1828, और गोमधर कुंवर के नेतृत्व में 1828 में अहोम क्षेत्र के लोगों द्वारा अहोम विद्रोह प्रारंभ हुआ, जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने दबा दिया। तीरथ सिंह के नेतृत्व में जयंतिया और गारो पहाड़ियों के गारो, खासी और सिंहपो लोगों ने खासी विद्रोह अठारह सौ उनतीस से 1833 में किया था। छोटा नागपुर के क्षेत्र में कोल विद्रोह का नेतृत्व 1831-32 बत्तीस में बुद्धू या बुद्धू भगत और गंगा नारायण ने किया था। 1855-56 का संथाल विद्रोह एक प्रसिद्ध आदिवासी विद्रोह था, जिसके नेता सिद्धू, कान्हू, चार चांद और भैरव नामक चार भाई थे। अगला प्रश्न है, निम्न वायसराय में से किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास उड़ाया था? अत्यधिक अल्पसंख्यक या सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की संस्था कहकर। ऑप्शन है डफरिन, लॉर्ड कर्जन, मिंटो या लैंसडाउन। तो सही उत्तर लॉर्ड डफरिन ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 के समय भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन, जिसका कार्यकाल अठारह सौ चौरासी से 1888 था, उसने कांग्रेस का ये कहकर मजाक उड़ाया था कि ये सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की संस्था है। अगला प्रश्न और आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। यहाँ पर स्थान और नेतृत्व दिखाना है। देखिए, संभलपुर से सुरेंद्र साई सही है, गंजाम में राधा कृष्ण दंडसेना सही है, कश्मीर में गुलाब सिंह और लखनऊ लियाकत अली, ये आपका सही नहीं है। लियाकत अली का संबंध जो है ये प्रयागराज से था। अन्य सभी विकल्प आपके सही सुमेलित हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2018 में सामान्य अध्ययन विषय के अंतर्गत, सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र के अंतर्गत भारतीय इतिहास खंड से पूछे गए सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। ये प्रश्न आपके आगामी अन्य परीक्षाओं जैसे आर ओ आर ओ यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, lower PCS, GIC, government degree college प्रवक्ता आदि परीक्षाओं के लिए जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाती हैं, साथ ही साथ उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एम पी पी सी एस द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए रिवीजन की दृष्टि से ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आप इन प्रश्नों को दोहरा लीजिएगा और जो भी प्रश्न थोड़ा सा अलग लगे, नए लगे, उनको आप अलग से नोट भी करते जाइएगा ताकि एग्जाम टाइम रिवीजन में आसानी रहे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।